हेलो स्टूदेंट्स वेलकम तो प्रोटन हब मेरा नाम है राहूल और आज अंकरने जारे मेर्स का चेप्टर नूबर वन क्लास फर्स तो लेट्स स्टार्ट प्री नंबर कॉंसेट्स आपको दे रखा है वन पहले लेट्स रीट नंबर्स दे रखे हैं वन टू ट्री पो फाइब सेवन एट नाइन यह तो आपको आते हैं वाटरमेलन है वह बिग है उसके लिए बिग यूद हो है और ओरेंज दा ओरेंज इस स्मॉल और ओरेंज है वह एक स्मॉल हो गया दा वाटरमेलन को ओरेंज हाँ see had in veterans से बड़ा होता है अब exercise वन में क्या है आपको क्या करना है टिक नवाध्य दे bigger and cross the one of is the smallest stitch आपको टिक करनी है जो है bigger वहाँ पर टिक करना है और जो small है उस पर क्या करनी है cross first two image में आपको दिखा रखा है देखो एक football है और एक ball है इसमें आपको बताना है big कौन सा है और small कौन सा है जो big होगा उस पर आएगा tick और जो small होगा उस पर आएगा cross big कौन सा है football और ball पे क्या आजाएगा cross next दे रखाए आपको इन ब्रिंजल है और एक lemon big जो big है उसके उपर आएगा tick और small पे आजाएगा cross इसी तरह आपको खुद आपको देखना है और zebra और rat इसमें से किस पर tick आएगा और किस पर cross आएगा और next two है एक elephant और rabbit जो big है उस पर tick आएगा जो short है उस पर cross आजाएगा longer and shorter longer means चोता है लंबा और shorter मिए चोता है छोटा long longer longest यह हो जाएगा लंबे के लिए बड़े के लिए short shorter shortest हो जाएगा छोटे के लिए tom कहे रहा है I am longer than you tom zari मैं तुमसे लंबा हूं और zari क्या कह रहा है I am shorter than you मैं तुमसे छोटा हूं एकसरसाई फर्स्ट मी में क्या है, आपको टिक करने है कौन्स अब्जेक्ट पे जो लंबा है, टिक दा लोंगर अब्जेक्ट, ट्रेंड और बस मेशिच क्या लोंग होगा, ट्रेंड, तो ट्रेंड पे टिक आजाएगा, नेट्स आपको रोप दे रखिए, जो बड़ी है उ नेक्स्ट आपको दे रखाए एक डूथप्रेस और वाीपर इन जो शोटर होगा उस क्योपर हम क्या लगा देंगी क्रोस थर्ड कोर्शन दे रखाए टिक दा लगस्ट and cross out the shortest आपको जो सबसे longest जो उसके उपर टिक करना है और जो सबसे short है उसके उपर cross लगाना है 3-3 दे रखे हैं इसमें सबसे long कौन सा है जो middle वाला है वो long है उसके हम टिक लगा देंगे जो first वाला है वो short है उसके उपर हम लगा देंगे cross इसी तरह एक fork दे रखा है एक knife दे रखा है और एक spoon इसमें से long कौन सा है long है fork fork के उपर हम लगा देंगे टिक और spoon के उपर क्या आजाएगा एक cross आजाएगा next दे रखा है heavier and lighter आपको बारी heavy मतलब जो heavy है जो more होता है पिकोक यह है heavy और chick जो एक चूजा होता है मुर्गी का वो होता है light हलका heavy heavier heaviest यह होगा भारी के लिए light lighter lightest होगा हलके के लिए the pickock is heavier than the chick जो pickock है जो more दे रखा है वो heavy है भारी है किस से chick से एक चूजे से first है tick the heavier one आपको बताना है melon or tomato में से कौन सा heavy है जो heavy उस पर tick लगा देंगे उस पर tick आ जाएगा next है books आपको books दे रखी है इन में से कौन सी बड़ी है कौन सी ज्यादा heavy हो सकती है या एक तो एक books है और एक तरफ six books है तो heavy कौन सी हो जाएगी six seven ये वली ऐसी यहाँ पर tree दे रखी है एक tree है और एक छोटा सा पोदा दे रख है इसमें से जो इसका question है tick the lighter fun इसमें से हलका कौन सा है इन दोनों से हलका जो छोटा पोदा होगा इसी तरह इन दोनों में से क्रा होगा आपको खुद बताना है इसमें से इन दोनों में से क्या होगा third है tick the heaviest and cross the out of the lightest जो heavy है उसके उपर हम tick करेंगे और जो light है उसके उपर हम cross करेंगे अब इन में से सबसे heavy क्या हो सकता है जो बीच में लकड़ी पड़ी है वो heavy हो सकती उसके उपर हम लगा देंगे tick और जो pen दे रखा है yellow color का ये हो जाएगा light इसके उपर लगा देंगे हम cross इसी तरह एक chick है एक lion है और एक dog है lion और सबसे heavy क्या हो जाएगा lion और सबसे light एक chick जो बीच में एक chooser दे रखा है वो सबसे हो जाएगा light next दे रखा है top and bottom Sharia is at the top of the stairs जो Sharia है वो सीडियों की उपर उपर है सबसे उपर है और हर ब्रेदर उरूज का भाई है वो कहाँ पर है सबसे नीची है सीडियों की exercise 1D में क्या है tick the object on the top आपको tick correct करना है कि top किस के लिए आएगा top के लिए मैंने क्या बताया था Sharia सबसे उपर बैठिये top उपर के लिए आपके लिए और bottom आएगा नीची के लिए अब आपको tick correct करना है top के लिए top के लिए cat के लिए आएगा cat के लिए एक मेज के उपर cat है तो cat के लिए आजाएगा tick और इसमें है एक boy उपर खड़ा और एक girl नीचे खेल रही है तो उपर कौन सा है top पर एक boy तो boy के उपर tick का जाएगा next fill in the blanks आपको fill in the blanks करने है fill the flower pot is on the dash of the refrigerator top होता है उपर के लिए bottom होता है नीचे के लिए flower pot कहाँ पर refresh के उपर पड़ा है न तो उसके लिए हम क्या लगाएंगी top the flower pot is on the top of the refrigerator इसी तरह next है monkey are at the dash of the tree monkey कहाँ पर है tree के नीचे खिल रहे है तो इसके क्या आदाएगा bottom monkey are at the bottom of the tree next आया है inside and outside inside होता है अंदर के लिए outside हो गया बाहर के लिए जो यहाँ दे रहे है the parrot is inside the cage एक parrot है inside अंदर है और the pigeon is outside the cage जो pigeon है वो cage के बाहर है वो बाहर गूम रहे inside हो अंदर के लिए अब आपको tick दा करना है which is the inside आपको बताना है इनमें से inside कौन सी है अंदर कौन सी है एक जो fish है वो अंदर है frog है वो बाहर है inside कौन सी होई fish होई हम fish पे tick करेंगे next है यहाँ next है एक house एक छोटा सा dog का house बना हुआ है उसमें two bones पड़ी है दो हडियां पड़ी है एक घर के अंदर है एक घर के बाहर है आपको बतानी है कौन सी अंदर है inside उसके उपर टिक होगा जो अंदर बड़ी है second है cross out of the one which of the outside आपको बताना है कि outside क्या पड़ा है एक तो fruit के अंदर एक check box है और एक है बाहर watermelon पर कौन सा बाहर आएं में से watermelon तो हमारा cross किस पर आजाएगा watermelon पर इसी तरह एक fold दे रखे हैं दो चोटे चोटे आपको बताना है कौन सा outside है और जो outside उसके उपर क्या आजाएगा the rat dash is bill आपको rat बताना है कहां पर है rat bill के बाहर है तो हम इसके लिए क्या यूज़ करेंगे outside the rat is outside its bill next question है the boy is the car और boy कहां पर है car में boy car के अंदर है इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे inside the boy is inside the car next आगया हमारा above and below the helicopter is flying above जो helicopter है वो यूज़ हो रहा है उपर के लिए the aeroplane is flying below जो aeroplane कहां पर यूज़ हो रहा है नीचे के लिए उपर के लिए यूज़ करेंगे हम above और नीचे के लिए करेंगे below अब आपको टिक दक रख दे रहे है टिक दक object which is above आपको इन दोनों में से बताना है इन दोनों में से above क्या है एक table पड़ा है नीचे और एक fan चल रहा है उपर तो हमारा above क्या आजएगा fan और second क्या है two birds है एक तो नीचे चल रही है और एक उपर ओड रही है जो blue color की है वो above के लिए आएगी तो हम टिक करें किस पर करेंगे blue value पर second है cross out the object which is below आपको पताना है जो below पे है उसके उपर cross लगाना है आपको first image में क्या दे रहा है एक aeroplane जो उपर उड़ रहा है और एक truck जो नीचे जमीन पर चल रहा है तो below कौन सा हुआ truck हम truck के लिए एक cross लगाएंगे और इसके लिए है एक kite जो की उपर हवा में उड़ रही है और नीचे thread roll पड़ा है तो किसके लिए आजाएगा cross नीचे thread roll के लिए third आजेगा fill in the blanks the stool आपको image को देख कि ये चारो fill in the blanks में fill करने है the stool is dash the dust mean जो stool है dust mean के above है ये below है dust mean नीचे पड़ा stool उपर है तो above आ जाएगा न the stool is above the dust mean next है the box is above the stool box stool से उपर है तो हम above यूज़ करेंगे next है third the teddy bear is above the box teddy bear है वो box के उपर है तो हम या भी above यूज़ करेंगे the box is dash the teddy bear box क्या teddy bear के नीचे है तो हम इसके लिए क्या यूज़ करेंगे below the box is below the teddy bear before and after before होता है पहले के लिए and after होता है बाद के लिए use किसके लिए before होगा पहले के लिए after होगा बाद के लिए Chris is standing before kitty Chris है वो kitty से पहले है kitty से पहले खड़ा है और Mickey is standing after kitty और Mickey क्या है kitty के भाद में खड़ा है after होगा भाद के लिए और before होगा पहले के लिए अब आपको बताने tick which is before आपको tick करना है पहले कौन सा है एक rabbit है यह एक अचुवा है कचुवा वाले कानी सुनी होगी आपने कचुवा फ़स्ट पे है तो इसलिए before पहले कौन सा है इस पे tick करेंगे और इस पे एक बच्चा अपने पापा के साथ दोड़ लगा रहा है इसमें आपसे पूछा tick which is after बाद में कौन आया अब पीछे उसके पापा है तो हम किस पे tick करेंगे उसके पापा पर थर्ड है write the letters which come before F और B है write the five letters which come after F आपको F से पहले वाले letters लिखने है और F के बाद वाले letters लिखने है जिसमें आएगा A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L जिसने भी आ रहे हैं आपको लिखने है इसने अब next last आपको आ रहा है more and less more और most यह होगा ज्यादा के लिए less और less होगा कम के लिए Jerry क्या कह रहा है I have less apples than you Jerry कह रहा है Tom को मेरे पास apple कम है तुम से मेरे पास तुम से कम apple है I have less apples क्योंकि Jerry के पास 4 apples है और Tom के पास कितने है 6 apples और Tom क्या कहेगा I have more apples than you मेरे पास तुम्हारे apple से ज्यादा apple है मेरे पास अब आपको टिक क्या करना है set of which more ticks the set which has more and cross set which is less जो ज्यादा है उसके लिए हम tick लगाएंगे और जो कम उसके लिए cross लगाएंगे इसमें से ज्यादा कौन से हुए जिसमें 7 pen है उसके उपर हम लगा देंगे tick और 2 वाले पर लगा देंगे cross इसी तरह यहाँ पर keys दे रखी है जो ज्यादा होगी उसके उपर हम लगाएंगे tick और जो कम होगी उसके उपर लगाएंगे हम लगाएंगे tick और जो कम है उसके लिए क्या लगाएंगे अब यहाँ पर 4 eraser है यहाँ पर आजएगा tick और जहाँ पर one है वहाँ पर आ जाएगा cross craps पर आपको खुद देखना है किस पर tick आएगा और किस पर cross आएगा thank you for watching तो चैनल को like and subscribe करें अगर आपको कोई इसमें doubt आता है तो आप प्लीज लाइक कमेंट और उसमें कमेंट कीजिए और बताईए थैंक यू